जनली जनले तो ऐसो जन के दाता के सुन नहीं तो रही जे बांजडी तुम मति गमाजे के जनली जनले तो ऐसो जन के दाता के सुन और नीतो रही जे बांजडी तुम मति गमाजे जनली जनले तो ऐसो जन अर जूराणा परता अकबर सूतो ओज़के अर वो जान सिराने सांग मादर जी दर्ग ने इस रचना को लिखा और इतनी सुन्दर पंक्तिया कही शब्दावली कही चिंतन आज के भारत का आज के इस युग का क्या होगा देश का तो संदर पंक्तिया संदर शब्दों के साथ हर दी खाटी हर दी खाटी में समर्लयो वो चेत करो असवार कठे अरे मा यड़ थारो वो पूति कथे एक लींग ती माल कथे वो महरार करतां कथे हर दी खाटी में समर्लयो वो चेत करो असवार कठे मा यड़ खारो वो पूति कथे एक लींग ती माल कथे वो महराणा करतां कथे वो महराणा करतां कथे करना पढ़ेगा तुझको सामना पहाड का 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 अलती घाती कोई खेन नहीं खिलवार का अरे देना चवाब तुझको सामना पहाड का देना जवाब तुझको सेरों की तहाड का छेतक महान है तुझको भरती की शाग है तुझको रखियो रहाज उनिदी आ एक अबर गे किसे उन्यमाले भोड़े अरे मैं बाच्यों है इतिहासा में मैं बाच्यों है इतिहासा में मायड थे एडा पूत जण्या मायड थे एडा पूत जण्या मैं बाच्यों है इतिहासा में मायड थे एडा पूत जण्या धन पान लजायो नी थारो दन पान लजायो नीपारो रण धीरा वे शिर्दार बण्या दन पान लजायो नीपारो रण धीरा वे शिर्दार बण्या में दूटी ममें कथे महराना स्रताप कथे वो महराणा कर ताप पठे महराणा परताप और अकबर का युद्ध किस इस्तान पर हुआ किस इस्तान पर हुआ हर्दी गाटी बिल्कु संस्प्त में प्रसुत करने के मेरे प्रयास है हर्दी गाटी में ये युद्ध चल रहा अर्भग्मान शिव पारवती जी पुश्म विमान से निकले और निच्छे दिखा के एक योदाव अकबर की फॉज से लड़ रहा हुआ शिव जी ने पारवती जी से कहा रहा हुआ बोले ये हलेधी घाटी राटी लासो हलेधी घाटी राटी लासो शिव पार्वती युद देख रया शिव पार्वती युद देख रया बेवाडी वीरोधी ताकत अपनी निजरों में तोल रया बेल्या शिव ची सुण पार्वती वेवार भोमरी पलिहारी जो हचा करम करे जग में वे अठे जनम वे नर्नारी आठे जनम वे नर्नारी ये यां पे टाग आजये और वह भी बड़ी ताकतव Bacon वे अठे जनम वे नर्नारी वे अठे जनम लेनर नारी वो सयम एक निद्य रूप धरा कर दो कर दो कर दो